इस्राइल और गजा के बीच जो युद्ध जारी है उसमें एक ऐसी अश्चरी जनक खबर सामने आई जिससे सुनकर हर कोई हैरान रह गया दरसल इस्राइल गजा के अलग-अलग एलाकों में हवाई हमले कर रहा है इस हवाई हमले के जद में एक शरनार्थी शिविर भी आया बताया जा रहा है कि इसमें तेरा लोगों की मौत हुई लेकिन एक अश्चरी जनक घटना भी इसी जगा घटी जहां एक फिलिस्तिनी मृत महिला के गर्व में पल रहे बच्चे को डॉक्टरों ने जिन्दा निकाल लिया बताया जा रहा है कि जिस तरह से यह हमला हुआ उसके बाद कई लोगों की मौत हुई इसमें बच्चों समेत कई अन्य महिलाओं और पुर्षों की मौत हुई है लेकिन जो महिला नौ महिने क गर्वती थी उसे अस्पताल ले जाया गया और अस्पताल पहुशने के बाद डॉक्टरों ने पाया कि उस महिला के अंदर मौजूद बच्चा जीवित है जिसके बाद ऑप्रेशन किया गया और ऑप्रेशन के बाद उस बच्चे को सकुशल उस मृतक मा की पेट से निकाल लिया गया वो बच्चा इस वक्त बिल्कुल स्वस्त बताय जा रहा है उसकी स्थिती बिल्कुल स्थिर है शुरुआत में ऑक्सीजन की कमी के कारण उसे इंक्यूबिटर में रखा गया है माना जा रहा है कि वो बच्चा सकुशल घर वापसी कर लेगा इस हमले में उस परि का कहना है कि वो अपने बच्चे का चेहरा देखना चाहती थी लेकिन उससे पहले ही उसके इस हमले में दुर्भाग्यपूर्ण तरीके से मौत हो गई इस पूरे मामले में डॉक्टर ने बताया कि 19 जुलाई को यासिन का परिवार इस्राइली हवाई हमले में टार्गेट हु उसे सरजरी के बाद निकाल लिया गया वो इस वक्त स्वस्थ है और ऑक्सीजन सपोर्ट पर है उन्होंने ये भी कहा कि इश्वर का धन्यवाद है कि बच्चे को उन्होंने जीवित बचा लिया लेकिन जिस तरह से गज़ा के अंदर लगतार इस्राइल हमले कर रहा है वो क तब तक वो इन हवाई हमलों को नहीं रोकेगा ब्यूरो रिपोर्ट भारत तक